तो दोस्तों यहाँ पर फाइनली गुड न्यूज़ है, क्योंकि इंडिया में आज फिर से कुछ नए डिवाइस के लिए Miui 13 update roll out होना स्टार्ट हो चुके हैं नए सिक्योरिटी अपडेट के साथ, और यहाँ पर android 12 update देखने के लिए मिले। तो फटाफट से जान लेते हैं इंडिया में कौन से ऐसे डिवाइस जिनको नए डिवाइस देखने के लिए मिले, मतलब नए अपडेट्स देखने के लिए मिले। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर Redmi Note 9 Pro को लेके भी अपडेट हो, तो यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखना, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों फटाफट से बात करते हैं कौन से कौन से डिवाइस को अपडेट्स देखने के लिए मिले। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर इंडिया में अगर आपके पास Xiaomi 11i का डिवाइस यानी कि Mi 11i का डिवाइस है, और Xiaomi 11i का जो डिवाइस है वो हाइपर चार्ज के नाम से भी इंडिया में देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों अगर आप लोग को एक नया अपडेट आप लोगों को पता होगा कुछ ही दिन पहले रोल आउट किया गया था, जो कि कल भी कुछ यूज़र को देखने को मिला था Miui 13.0.4.0 का अपडेट। तो दोस्तों ये जो अपडेट ये अपडेट फिर से आज कुछ यूज़र को देखने के लिए मिला है। 549 MB की साइज़ देखने के लिए मिल जाती है। तो ये अपडेट इंडिया में मिला Xiaomi 11i के लिए और हाइपर चार्ज के लिए इंडिया में। तो अगर आपके पास डिवाइस है जाकर चेक कर लेना, अगर आप लोग को अपडेट नहीं मिला है तो आप लोग के पास मौका है, आप लोग इसको अभी भी अपडेट कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने TELEGRAM CHANNEL पर इन्फॉर्म कर दिया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास Redmi Note 10 Pro का डिवाइस है तो फाइनली आप लोग के लिए एक नया अपडेट मिलना स्टार्ट हो चुका है, जिनको नहीं मिला था उनके लिए, जिसका बिल्ड नंबर आप लोग देख सकते हो Miui 13.0.12.0 का बिल्ड नंबर है, 347 MB की साइज़ देखने को मिलती है। अगस्त 22 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलता है। और ये जो अपडेट है आज Redmi Note 10 Pro Pro Max के लिए ग्लोबल यूज़र के लिए फिर से रिलीज़ किया गया। तो अगर आपके पास ये डिवाइस है जाकर चेक कर लें, अगर आपको अपडेट नहीं मिला था तो आप लोग के लिए अपडेट फिर से रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और अपडेट कर लेना। नहीं आया तो आप लोग वेट करो, बैचेस में सभी लोग को धीमे धीमे करके अपडेट्स मिलते रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर फाइनली इंडिया में Poco F3 GT के लिए एक नया अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है आज से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो बिल्ड नंबर है आप लोग देख सकते हो Miui 13.0.4.0 का लेटेस्ट बिल्ड नंबर 88 MB की साइज़ देखने को मिलती है। लेटेस्ट इसी मंथ का सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलता है। ये जो अपडेट है Poco F3 GT के लिए इंडिया में रिलीज़ किया गया है। हालांकि ये जो अपडेट है सिर्फ पायलट यूज़र को रिलीज़ किया गया है, सभी लोग को नहीं मिला है। तो आप लोगों को कम से कम 4-5 दिन का वेट करना पड़ेगा, उसके बाद ये अपडेट सभी यूज़र को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये अपडेट इंडिया में रोल आउट किया गया है, तो आप लोग जाकर चेक कर लेना। अगर अपडेट मिला तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो वेट कर लेना। और दोस्तों काफ़ी लोग के सवाल रहते हैं Redmi Note 10s में हमें एक नया अपडेट अभी तक नहीं मिला है, Miui 13.0 Miui 13.0.3.0 का अपडेट। तो दोस्तों आप लोग वेट करो, आप लोग को ये अपडेट डेफिनेटली जिनको नहीं मिला उनके लिए फिर से मिलना स्टार्ट हो जाए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर फाइनली Redmi Note 9s के लिए आज यूरोप में भी Miui 13 update roll out कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर ग्लोबल में ऑलरेडी मिलना स्टार्ट हो चुका है, भले कुछ यूज़र को मिला है लेकिन आज यूरोप में भी अपडेट मिलना स्टार्ट हो चुका है। इसका मतलब इंडिया के लिए अब बहुत ही ज़्यादा अपडेट रोल आउट होने वाला है, यानी कि यही डिवाइस Redmi Note 9 Pro के नाम से इंडिया में देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर Redmi Note 9s के लिए मिलना स्टार्ट हो गया, तो Redmi Note 9 Pro के लिए अब बहुत ही जल्द इंडिया में भी देखने के लिए मिलेगा, Miui 13 का अपडेट देखने के लिए मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है।
और बाकी दोस्तों जिनके पास Poco M2 का डिवाइस है तो थोड़ा सा यार इंतज़ार करो, आप लोग के लिए अपडेट फिर से जल्दी ही देखने के लिए मिलेगा। कुछ बग्स वगैरह देखने के लिए मिलेंगे जिसकी वजह से अपडेट पब्लिकली रोल आउट नहीं किया गया है। तो डेफिनेटली कोई एक नया बिल्ड नंबर का भी अपडेट हो सकता है या फिर उसी बिल्ड नंबर के साथ आपको कुछ दिन बाद ही अपडेट रोल आउट कर दिया जाएगा। वैसे भी काफ़ी लोग के सवाल आ रहे थे Poco M2 के लिए अपडेट पब्लिक रोल आउट कब होगा Miui 13 का, तो थोड़ा सा इंतजार करो। Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max के लिए जल्दी अपडेट आने वाला है दोस्तों, तो थोड़ा सा इंतजार करो, डेफिनेटली मैं आपको वीडियो के जरिए इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल के लिए दोस्तों जो भी अपडेट्स मिले मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया, तो आप लोग जाकर चेक कर लेना जो भी डिवाइस है अगर आपके पास इनमें से, और बाकी जिन डिवाइस को नहीं मिले तो जल्दी आप लोग को मिलने वाले हैं। तो और Poco X3 की बात करूँ तो Poco X3 के लिए भी मैंने आप लोग को एक ऑफिशियल न्यूज़ आई, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाकर आपको बता दिया है कि Poco X3 के लिए Miui 13 का अपडेट इंडिया में बहुत ही जल्द रोल आउट होने वाला है, उसका बिल्ड नंबर भी सामने आ चुका है। तो आज ही मैंने उसके ऊपर वीडियो बना दी, आप लोग चैनल पर जाकर देख लेना, आप लोग को पता चल जाएगा इंडिया में Poco X3 के लिए Miui 13 का अपडेट कब तक रोल आउट हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर उसका टाइम भी बताया कब तक रोल आउट होने वाला है, तो जाकर चेक कर लेना वो वीडियो। बाकी दोस्तों यहाँ पर वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर लेना, और अगर आपके पास इनमें से कोई भी डिवाइस है तो जाकर अपडेट कर लेना, नहीं आया तो वेट कर लेना। और TELEGRAM CHANNEL जैसे कि स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो, इसको जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन प्रेस कर देना। दोस्तों इस वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।